हेलो स्टूडेंट्स, मैं Jyoti Saxena, व्याख्याता लोक प्रशासन, एमएस कॉलेज बीकानेर से। आज मैं आपके सामने बीए पार्ट फ़र्स्ट के फ़र्स्ट यूनिट लोक प्रशासन का अर्थ और उसके क्षेत्र के बारे में चर्चा करने जा रही हूँ। लोक प्रशासन एक नया शब्द नहीं है। इस शब्द का प्रचलन सबसे पहले सत्रहवीं शताब्दी में यूरोप में हुआ था। वहाँ उस समय निरंकुश राजाओं का शासन था। इन निरंकुश राजाओं के सार्वजनिक मामले और उनके घरेलू मामलों को आपस में अलग करने के लिए लोक प्रशासन का प्रयोग किया गया। लेकिन एक विषय के रूप में लोक प्रशासन का जन्म अठारह में अमेरिका में हुआ था और वुड्रो विल्सन को इसके पितामह के नाम से जाना जाता है। लोक प्रशासन का जन्म प्राचीन काल से ही पल्लवित होता आ रहा है। प्राचीन काल में अशोक, हर्षवर्धन और कनिष्क जैसे राजाओं ने ये साबित कर दिया कि प्रशासन का केवल मात्र एक उद्देश्य है और वो उद्देश्य है जनता का कल्याण करना और उनका चहुमुखी विकास करना। लोक प्रशासन का जन्म लैटिन भाषा के शब्द पब्लिक प्लस एडमिनिस्टर से हुआ है, जिसका अर्थ है कार्य करना, व्यक्तियों की देखभाल करना या कार्यों की व्यवस्था करना। लोक प्रशासन में लोक का अर्थ सरकारी से है, यानी लोक को सरकारी इसलिए कहा जाता है कि वर्तमान समाज में सरकार एक ऐसा संगठन है जिसमें सभी राज्यों के लोगों की सहभागिता रहती है। दूसरे अर्थों में संपूर्ण जनता प्रजातंत्र के माध्यम से सरकार के कार्यों में अपनी दखल अंदाजी करती रहती है तथा सरकार द्वारा संचालित होने वाला प्रशासन केवल जनता के लिए ही हो, इसकी भी वो देख इसको भी वह देखती है। लोक प्रशासन एक ऐसा प्रशासन है जो व्यक्ति के जन्म से लेकर निरंतर उसकी सेवा करता रहता है, यहाँ तक कि उसके मृत्यु तक उसे अपनी सेवा देता रहता है। दूसरे शब्दों में, लोक कल्याणकारी राज्य के कार्यों की क्रियान्विति का नाम ही लोक प्रशासन है।
अलग अलग समय में अलग अलग विद्वानों ने लोक प्रशासन की अलग अलग परिभाषाएँ दी हैं। इनमें से कुछ परिभाषाएँ प्रमुख हैं, जिनमें सबसे पहले एल डी वाहिद का नाम आता है। उनका कहना है, लोक प्रशासन में वह सभी काम आ जाते हैं जिनका उद्देश्य सार्वजनिक नीतियों को पूरा करना या लागू करना होता है। वुड्रो विल्सन कहते हैं, कानून को विस्तृत और क्रमबद्ध रूप से क्रियान्वित करने का नाम ही लोक प्रशासन है। कानून को क्रियान्वित करने की प्रत्येक क्रिया एक प्रशासकीय क्रिया है। पर्सी मैकक्वीन कहते हैं, लोक प्रशासन वह प्रशासन है जिसका संबंध सरकार के कार्यों से है, चाहे वो केंद्र सरकार द्वारा निष्पादित हो या स्थानीय सरकार के द्वारा निष्पादित हो। लूथर गुलिक कहते हैं, सामान्यतः लोक प्रशासन प्रशासन विभाग का वह भाग है जो शासन से, विशेषकर इसके कार्यपालिका पक्ष से संबंधित है। यद्यपि व्यवस्थापिका और न्यायपालिका भी प्रशासकीय कार्य क्षेत्र में सम्मिलित हो सकती है। इन सभी विद्वानों की परिभाषाओं के अनुसार हम निष्कर्ष रूप में यह कह सकते हैं कि लोक प्रशासन एक ऐसा प्रशासन है जो सरकार के कार्य, उसके कर्तव्य के संचालन के संबंध रखता है। लोक प्रशासन एक ऐसा प्रशासन है जो बहुत सारे व्यक्तियों के कार्यों को नियंत्रित करता है, उनको निर्देशित करता है, उनमें समन्वय करता है ताकि सार्वजनिक हित की रक्षा की जा सके। मानव कल्याण के लिए राज्य के कर्तव्यों की पूर्ति के लिए लोक प्रशासन एक व्यवस्थित मानवीय प्रयास है। यह क्षेत्र और प्रकृति की दृष्टि से व्यापक तथा एकीकृत दृष्टिकोण का पर्यायवाची भी माना गया है। लोक प्रशासन के, लोक के क्षेत्र के बारे में यह कहा जाता है कि लोक प्रशासन के क्षेत्र को चार भागों में बांटा गया है। पहला है संकुचित क्षेत्र या दृष्टिकोण।
इस दृष्टिकोण के समर्थक लूथर गुलिक और हर्बर्ट साइमन हैं। उनका यह मानना है कि लोक प्रशासन में केवल और केवल कार्यपालिका के द्वारा किए जाने वाले कार्यों को ही शामिल किया जा सकता है। लोक प्रशासन का दूसरा क्षेत्र है व्यापक क्षेत्र। इस क्षेत्र के समर्थक हैं बिलोवी, एल डी वाइट, मार्क्स। इनके अनुसार लोक प्रशासन केवल कार्यपालिका के कार्यों का अध्ययन नहीं है, बल्कि यह सरकार के तीनों अंग व्यवस्थापिका, न्यायपालिका और कार्यपालिका तीनों के कार्यों का सम्मिलित रूप से एक अध्ययन है। लोक प्रशासन के तीसरा दृष्टिकोण है पोस्ट कॉर्प दृष्टिकोण। इस दृष्टिकोण के समर्थक है लूथर गुलिक। पोस्ट कॉर्प अंग्रेजी के सात अक्षरों से मिलकर बना है। पहला है पी फॉर प्लानिंग करना या किसी भी कार्य का नियोजन करना। हर संगठन किसी न किसी उद्देश्य को ध्यान में रखकर बनाया जाता है और हर संगठन ये चाहता है कि वो समय के अनुसार कार्य करे। इसके लिए वो बहुत सारे योजनाएँ बनाता है उस और वह अपने संसाधनों का सही तरीके से प्रयोग करता है। यह सारे कार्य उसके नियोजन के अंतर्गत आते हैं। पोस्ट कॉर्प का दूसरा वर्ड्स है ओ फॉर ऑर्गेनाइजिंग या संगठित करना। जब एक संगठन बन जाता है तो उस संगठन को चलाने के लिए हमें मानव संसाधन जैसे मानव शक्ति, धन, तकनीकी, कच्चा माल, मशीन आदि का भी प्रयोग करना पड़ता है। और जब हम इनका व्यवस्थित तरीके से प्रयोग करते हैं तो उसे संगठित करना कहते हैं। तीसरा है एस एस फॉर स्टाफिंग यानी कर्मचारियों की व्यवस्था करना। जब कोई संगठन बन जाता है, उसके उद्देश्य निर्धारित हो जाते हैं, तो उन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए हमें कर्मचारियों की आवश्यकता होती है। साथ ही इन कर्मचारियों के वेतन, भत्ते, प्रशिक्षण, पदोन्नति आदि का कार्य भी करना अनिवार्य होता है। यह सारी व्यवस्था कार्मिकों की व्यवस्था के अंदर आती है। अगला है डी फॉर डायरेक्टिंग या निर्देश देना। हर संगठन उच्च और अधीनस्थ कर्मचारियों का एक जाल होता है, यानी बहुत अधिक संख्या में लोग कार्य करते हैं। उच्च अधिकारी के द्वारा समय-समय पर अपने अधीनस्थ को निर्देश दिया जाता है और ये कहा जाता है कि उसे क्या कार्य करना है और क्या कार्य नहीं करना। उसके बाद है सम को कोऑर्डिनेशन यानी समन्वय। जब संगठन के सारे कार्य निर्धारित हो जाते हैं तो इन कार्यों में दोहराव, टकराव या उलझन ना हो, इसके लिए यह ज़रूरी है कि संगठन के हर व्यक्ति को एक दूसरे के कार्य की जानकारी होनी चाहिए ताकि उनके कार्यों में आसानी से समन्वय स्थापित किया जा सके। नेक्स्ट है आर, आर फॉर रिपोर्टिंग या प्रतिवेदन देना। उच्च अधिकारी जब अपने अधीनस्थ कर्मचारियों के मध्य समन्वय और नियंत्रण बनाए रखता है, साथ ही हर अधीनस्थ कर्मचारी का यह दायित्व है कि वह अपने कार्यों की सफलता और असफलता के बारे में उच्च अधिकारी को बताए, उसे नियमित रूप से एक रिपोर्ट दे कि उसने क्या कार्य किया है और क्या कार्य नहीं किया। नेक्स्ट है बी फॉर बजटिंग या बजट बनाना। बजट संगठन का रक्त होता है। बिना बजट के कोई भी संगठन अपने उद्देश्यों को प्राप्त नहीं कर सकता है। बजट आय और व्यय का एक ब्यौरा होता है। संगठन को यह मालूम होना चाहिए कि उसे अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए आय कहाँ से प्राप्त होगी और उसे अपने धन को कैसे खर्च करना है। लेकिन लूथर गुलिक के इस पोस्ट कॉर्प दृष्टिकोण की कुछ लोगों ने आलोचना की है और यह कहा है कि पोस्ट कॉर्प में मानवीय तत्वों की अवहेलना की है, केवल मनुष्य को मशीन का एक पुर्जा माना गया है। आलोचकों का ये भी कहना है कि पोस्ट कॉर्प संबंधी गतिविधि मित्र मंडली, परिवार, सैन्य प्रशासन आदि में आसानी से देखने को मिल जाती है। केवल पोस्ट कॉर्प के ज्ञान को हम लोक प्रशासन का क्षेत्र नहीं कह सकते हैं।
हार्थन प्रयोग के समर्थकों ने ये कहा है कि लोक प्रशासन मशीन की भांति निर्जीव और संवेदनहीन नहीं है, जो केवल पोस्टकॉर्प के दायरे में बना है। लोक प्रशासन तो एक एक संवेदनाओं से परिपूर्ण प्रशासन संचालन की एक कला है। इनमें मानवीय संबंधों का भी स्थान होना चाहिए। इन सभी आलोचनाओं को ध्यान में रखते हुए 1971 में लूथर गुलिक ने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन रिव्यू के अतिथि संपादकीय में पोस्टकॉर्प में ई अर्थात मूल्यांकन को भी जोड़ा। अब लोक प्रशासन में आठ वर्ष हो गए हैं। नेक्स्ट इसका क्षेत्र है लोक कल्याणकारी क्षेत्र। लोक कल्याणकारी क्षेत्र के समर्थक यह कहते हैं कि लोक प्रशासन जनता का चहुमुखी विकास करता है। बिना जनता के लोक प्रशासन का कोई अस्तित्व नहीं है। लोक प्रशासन की सारी गतिविधियाँ केवल और केवल जनता के कल्याण के लिए हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी विद्वान हैं जिन्होंने अपने अनुसार लोक प्रशासन के क्षेत्र को विभाजित किया है, जैसे हेनरी फेयोल। हेनरी फेयोल ने लोक प्रशासन के क्षेत्र में नियोजन, संगठन, आदेश, समन्वय और नियंत्रण को निर्धारित किया है। पर्सी मैकक्वीन ने लोक प्रशासन में मनुष्य, भौतिक संसाधन और विधियों को बताया है। बिलोवी ने उच्च प्रशासनिक नियंत्रण, संगठन, कार्मिक प्रबंध, भौतिक संसाधन और वित्त को लोक प्रशासन का एक अनिवार्य विषय बताया है। धन्यवाद।